नमस्कार दालीड़ा हिंदी में आपका सौगत है मैं हूँ आपके साथ अपने व्रुस्तोगी आए फटा-फट अंदाज में जानते हैं कि आज परेली में दिन भर क्या हुआ मस्जिद की छत पर नवाच पढ़ने को लेकर विवाद हो गया तो समधाय के बीजित तनावपूर्ण हो कई कटना की सूजना पर पहुची पुलिस ने लोगों को समझा बजा कर शान कर दिया मामने में भम और अस्पेक्टर रोहिस चर्मा का कहना है कि मस्जिद की छत्प नवाज पढ़ने की शिकायत पर पुलिस पहुची और शांती पूर्वन तरीके से लोगों को मस्जिद के अंदर नवाज अवदा करने को लेकर समझा दिया वही मुस्लिम पक्ष के लोगों का अरोब है कि राजनीती की चलते हुने नवाज पढ़ने से रोका जा रहा है कुदब खाना के वेपारियों ने नगनिकम के खिलाब खोला मूर्चा वेपारी सेवा संग ने शुकरवार को कुदब खाने पर बैठक करी इसमें वेपारीनेता नदीम संसी ने कहा कि लाई ओवर का कार शुरू होने के बाद बजार में ग्रहकों की संक्या कम हो गई है उधर नगनिकम ने कुदब खाने के वेपारियों की दुकाने सील करने का फर्मान चारी कर दिया है वेपारी ने ताधी पक्रक्वाल ने कहा कि वेपारियों का शोचल किसी भी हालत में नहीं होने दिया जाएगा अवैत कॉलोनियों पे गरजा बीडिये का बुल्डोजर बरेली विकास प्रादीकरण की परवर्तन टीम ने शुकरवार को नेनिताल रोट पिलीबिद बाइपास डोरा रोट भुता रोट पर अवैत कॉलोनियों को बुल्डोजर से धोस्त कर दिया अवैत कॉलोनियों के विरुद उत्तरप्रदेश नगर रुयोजना एवंविकास अधिनियम के तहट करवाई की गई है बिड्ली करमचारियों की हर्ताल जारी दफ्तरों पर लटके ताले विद्ध करमचारी संहुक संगर समिती की हर्ताल शुकरवार को जारी रही इससे शहर से लेका अव्धिहार तक बिजली संकट गहरा गया है कई जगे फॉल्ट होने के बाद भी करमचारी ठीक करने नहीं तोचे हर्ताल के चलते आने वाले दिनों में बिजली का संकट और भी गहरा सकता है बैराल बिजली के दफ्तरों पर ताले लटके हुए है फिलाल आज की बरेली की खबरों में इतना ही बरेली से जुड़ी ऐसी ही अपडेट्स पाने के लिए डालीटा हिंदी को सस्क्राइब करना बिलकुल ना भूले